नास्कार बोल किलाब आजात हैं तेरे मैं अभिसार शर्मा ना कोई ताकत, ना कोई अदावत और चाहे पूरा सिस्टेम ही क्यों न चाहे तेरे बोल पर अंकुछ नहीं डाल सकते बोल किलाब आजात हैं तेरे अगर भारती जाता पार्टी को आसानी से 400 सीटे मिल जाएंगे तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तनाव में क्यों है? क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मन में इस बात को लेकर डर है कि वो दोबारा सब्ता में नहीं आएंगे? आज ये सवालात क्यों पूछे जा रहे हैं आज ये सवाल क्यों पूछा जा रहा है कि क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के परम मित्रों की वज़ा से भारत को तानाशाही की तरफ धकेला जा रहा है ये तमाम सवालात हैं लोग सभाचुनाब सामने हैं और जाहिर से बात है ये सवाल पूछे जाएंगे मगर सबसे पहले दोस्तों मैं आपके सामने आंडी मुखर जी के इस आर्टिकल का जिक्र करना चाहूंगा जो आपके स्क्रीन्स पर है आंडी मुखर जी का ये आर्टिकल कहता है इसका अगर हम हिंदी में आनुबात करूँ तो भारत के अंदर जो धन्ना सेठों का राज है उनका जो दबदबा पिछले दस सालों में बढ़ रहा है उसी का परिणाम है कि भारत जो है वो ताना शाही की तरफ बढ़ रहा है मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि इस आर्टिकल में दरअसल आंडी मुखर जी ने कहा क्या है और उस पर आप गोर कीजेगा आंडी मुखर जी तीन लों का नाम लेते है मुकेश अंबानी गौतम अडानी और सजजन जिंदल वो ये बताते हैं कि पिछले दस सालों में ये तीनों दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों में आ गए है यहाँ तक की गौतम अडानी तो टॉप फाइव की लिस्ट में आ गए थे जी हाँ, दुनिया के टॉप फाइव अमीर लोगों में थे गौतम अडानी इस वक्ट भी वो सबसे धनी व्यक्तियों में थे और 2014 से पहले अडानी का स्थान दुनिया के तमाम धन्ना सेटों में साथ सोवा नंबर था करीब 696 नंबर था उनका मगर जैसे ही प्रधान नंत्री नरेंद्र मोदी सत्ता में आते हैं गौतम अडानी का स्थान दुनिया के टॉप फाइध हन्ना सेटों में आ जाता है आडी मुखर जी अपने इस आर्टिकल में लिखते हैं कि ये लोग अपने प्रॉड़क्ट्स को बेच कर या अपने बिजनस हुनर दिखा कर अमीर नहीं बने ये लोग इसलिए अमीर बने क्योंकि मोदी सरकार ने इन्हें बहुत अच्छे-च्छे कॉंट्राक्स दिये Modi government rewarded large businesses with tax cuts and awarded them price monopoly assets like airports. The villainy has got juicy deals when buying bankrupt firms and lobbied often successfully for protectionist trade policies. At the same time India's rules on foreign direct investment protected the national team from muscular global rivals. इसका हिंदी में अनुवाद ये किया जाएगा दोस्तों कि मोधी सरकार ने इन धन्ना सेटों को विदेशी प्रतिसपर्धा से बचाया जो विदेशी प्रतिसपर्धा करने वाली थी है जो विदेशी और द्यों के घराने थे उनसे बचाया ना सिर्फ वो किया दोस्तों बलकि देश के अंदर भी बहुत आसानी से कई कांट्राक्स दे दिये मसलन एरपोर्ट्स और यहां पर मिसाल दी जाती है जी वी के ग्रूप और अडानी के मैं आपके सामने कुछ तारीखें रखना चाहता हूँ जिस पर आप गोर कीजेगा सबसे पहले जून दो हजार बीस जून दो हजार बीस को दोस्तों सी बी आई जी वी के ग्रूप के खिलाफ केस दर्श करती है क्रिमिनल कॉंस्परिसी और फ्रॉड के मामले में एक साथ सो पाँच करोड के घोटाले में जी वी के ग्रूप वो था दोस्तों जिसके पास एरपोर्ट्स का कॉंट्राक्ट था हवाई अड़ों का कॉंट्राक्ट था मगर हैस्माय तरीके से जून दो हजार वीस को सीबियाई रेड मारती है एक कथित साथ सो पाँच करोड के घोटाले में अब इस तारीक पर गौर कीजिए दोस्तों अगस्ट दो हजार इकीस यानि की ठीक एक साल बाद ये रेड कब मारी जाती है दोस्तों जब देश कोरोना का सामना कर रहा होता है क्योंकि कोराना की आड में बहुत कुछ हुआ कोरोना की आड में मद्ध प्रदेश की सरकार को गिराया गया और कोरोना की आड में महराश की सरकार को भी चुनौती मिल रही थी और कुरूना की आड़ में जी वी के ग्रूप पर CBI जो है वो रेड बारते है ठीक एक साल बाद गौतम अडानी कमपनी में 74% स्टेक खरीद लेते हैं हिस्सेदारी खरीद लेते हैं नतीजा क्या होता है जिस हवाई अड़े पर जी वी के का कबज़ा था वो अब गौतम अडानी के हाथ में आ जाता है तारीक पर गौर कीजे अगस्ट दो हजार तेईस और फिर दो साल बाद सारा खेला पलट जाता है जनवरी दो हजार तेईस को CBI कोट finds no corruption by public officials in GV के scam case transferred to magistrate court इसका हिंदी में अनुवाद यह है कि CBI को इस मामले में अधिकारियों में कोई प्रष्टाचार नहीं दिखाई देता मामले को magistrate court के सुपूर्द कर दिया जाता है अब गौर कीजे कि आंडी मुखर जी ने अपने आर्टिकल में क्या कहा था चाहे सजन जिंदल हो चाहे मुकेश अमबानी हो चाहे गौतम अडानी हो ये लोग धन्ना सेट इसलिए नहीं बन गए क्योंकि इन्होंने दुनिया को अपना प्रॉड़क्ट बेचा दुनिया में अपना नाम कमाया ये लोग धन्ना सेट इसलिए बने क्योंकि मोधी सरकार इनकी लगातार मदद कर रहा था और ये बात सामने कहा उभर कर आती है ये बात सामने तब उभर कर आती है जब Chief Justice of India D.Y. चंद्रचूर की बतौलत देश के सामने गुप्त चुनावी चंदे का मामला सामने उभर कर आता है और इसमें क्या चीज़े सामने उभर कर आती है दोस्तों इसमें ये बात सामने उभर कर आती है कि किस तरह से ओद्यों के घरानों पर दबाव बनाया जा रहा था और वो लोग भाजपा को पैसा दे रहे थे उनके केसिस को खत्म किया जा रहा था यहां तक की औरबिंदो फार्मा के सरत चंद्र रेड़ी पर दबाव बनाया गया और वो दिल्ली के शराब घुटाले में सरकारी गवाह बन गए इन्होंने भाजपा को 50 करोड रुपए दिये थे और फिर वो सरकारी गवाह बन गए और आप देख सकते हैं दोस्तों करीब 16,000 करोड रुपए में से भाजपा की जेब में 8,000 करोड रुपए गए फ्यूचर गेम का मालिक सैंटियागो माटिंग उसके 400 करोड की संपत्ती को जब्त कर लेती है मगर उसे गिरफतार नहीं किया जाता उसका बेटा भाजपा में शामिल हो जाता है और भाजपा में उन्हें शामिल करते हैं भाजपा के दिगज नेता राम माधव जिनके तार RSS से जुड़े हुए हैं ये मैं आपको क्यों बतला रहा हूँ दोस्तों एक तरफ धन्ना सेटों का एक छट राज तूसी तरफ सीक्रिट एलेक्टोरल बॉंड्स के जरीए जैसा विपक्ष भी आरूप लगाता रहता है साफ तोर पर ब्लैक मेल का खेल चल रहा है आजाद भारत के इतिहास में ये एक ऐसा मामला है जिसमें दिखाई दे रहा है कि किस तरह से ओद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द जैसे ही गुप्त चुनावी चंदे का मामला सामने उभर कर आया, आपने देखा होगा कि मुख्धारा का मीडिया जो भारत के 99 पीसदी घरों में पहुँचता है, उसमें इसको लेकर कोई चर्चा नहीं थी, चर्चा बहुत दूर की बात है, भाजपा सरकार को कट घरे में भ आते रहे, यानि कि भाजपा को ये बात पता है, कि भेशक प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी अपने परम मित्रों को फाइदा पहुचाते रहें, कोदी मीडिया उसे कभी नहीं उठाने वाला है, और दूसरी बात, राम मंदिर की प्रान प्रतिष्था, और इसी से जुड बड़ी आबादी में ये बात जो है, वो डाल दी है उसके दिमाग में, कि हिंदू खत्रे में है, अगर हम सत्ता से चले गए, तो मुखलों करा जा जाएगा, यानि कि एक तरफ वो अपने धन्ना सेतों को फाइदा पहुचाते रहे, और दूसरी तरफ जनता को धर्म के ना अंत्र को नुकसान पहुचाया जा रहा था, विपक्ष के नेताओं पर अनाप शनाप अनरगल केस किये जा रहे थे, मसलन अगर आप दिल्ली के शराब घुटाले को भी देखें, तो इस मामले में के इजरिवाल को भी जेल में डाल दिया गया है, और आप जानते इस मामले में भाजपा के या इडी के स्टार गवाह कौन है, और विंदो फर्मा के सरचंद रेड़ी जिन्होंने भाजपा को गुप्त चुनावी चंदे में पचास करोड रुपे दिये थे, और बाद में गिरफतारी से बच गए थे, और बाहर आ गए थे, और अब जाहर से बाते स जूद खत्म किया जा रहा है, राहुल गांधी को अलग अलग केसिस में फसाया जा रहा है, उनकी तो सांसदी भी चली गई थी, उनका सांसदी वाला मकान उनसे छीन लिया गया था, दूसी तरफ तेजस्वी यादव पर भी साफ तोर पर निशान दिखाई दे रहा है, और आतंकवाद की धाराओं में फसाया जा रहा है, इस मंच से मैं आपसे बात कर रहा हूँ दोस्तों, उस मंच के प्रधान संपादक के खिलाफ क्या किया गया, आप सब जानते हैं, कोई नहीं जानता कि क्या मामला है, कोई नहीं जानता कि सुबूत क्या है, तीन तीन साल से प पीमा कोरेगाओं के मामले में लोगों को चार-चार साल से जेल में डाल दिया जाता है और इनमें से कई तो जेल में ही दम तोड़ देते हैं। उमर खालिद जेल में क्यूं हैं, कोई नहीं जानता, मगर उन पर निशाना साथा जा रहा है। कहने कार्थ क्या है दोस्तों कहने कार्थ यह है कि एक तरफ अपने धन्ना सेट मित्रों को फाइदा पहुचाया जा रहा है उन्हें दुनिया के अमीर लोगों में शुमार किया जा रहा है दूसरी तरफ विपक्ष और पत्रकारों और सामाजिक कारकरताओं पे लगातार इन्वेस्टर्स के लिए एक आकरशक चीज थी जिसके चलते वो भारत में आके इन्वेस्ट करते थे उसे तारतार किया जा रहा है उसे खत्म किया जा रहा है इसलिए मैंने कारकरम की शुरुआत में पूछा था कि क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र बोदी लोग सभा के जेल में क्यों डाल रहे हैं अगर आपको 400 सीटे मिल रही हैं तो जिन अजीब पवार छगन भुजबल या नाराइन राने पर आप रश्टाचार के आरोप लगाते थे जिने आप जेल में डालना चाहते थे आखिर क्या वज़ा है कि आप उनके साथ सक्ता में हैं जिस नित जनता पार्टी भरष्टाचार इमानदारी महिला अस्मिता इन तमाम मुद्दों पर समझोता कर रही है खुले आम समझोता कर रही है और वो ये जानती है कि उनसे कोई सवाल नहीं उठाएगा जैसे मैंने कहा 99 फीसदी मीडिया या ये कहा जाए भारत के 99 फीसदी घरों मे जो मीडिया पहुँचता है वो सत्ता से सवाल नहीं करता लहाजा देश की जनता के लिए या अमरितकाल चल रहा है जबकी धना सेटों और घरीबों के बीच में खाई लगातार बढ़ती जा रही है और एंडी मुखर जी ने बाकाइदा अपने इस आर्टिकल में उस बात क जिकर किया है अंडी मुखर जी क्या कहते हैं दोस्तों अपने इस आर्टिकल में आपको सरल शब्दों में बताता हूँ अंडी मुखर जी कहते हैं कि देश की जो कमाओ आबादी है वो है 92 क्रोज और इसमें से 10,000 लोग कमाते हैं करीब 38 करोड रुपए और क्या आप जानत हैं ये जो 10,000 लोग कमाते हैं वो देश की आवरेज इंकम से करीब 2000 गुना ज्यादा है आवरेज इंकम है 2800 डॉलर यानि 2800 और जो 10,000 लोग कमाते हैं वो इससे करीब 2000 गुना ज्यादा है और देश के 10 में से 9 लोगों की कमाई आवरेज से कम है यानि औसत से कम है पिछले दस सालों में जैसे कि आंडी मुखर जी कहते हैं अमीरों और गरीबों का फर्ख लगातार बढ़ा है और भारत की यशस्वी प्रधान मंत्री नरेन मोदी के जो परमित्र हैं चाहे वो गौतमाडानी हो चाहे वो मुकेशंबानी हो चाहे वो सज्जन जिंदल हो वो दुनिया के मानशित्र में लगातार दस्तक दे रहे हैं और दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों में शुमार हो गए हैं मगर ये मुद्दे इसलिए भाजपा को विचलित नहीं करते इसलिए प्रधान मंत्री को चिंतित नहीं करते क्योंकि वो अपनी गोदी मीडिया के सहारे, धर्म का धतूरा और समाज को बाटने का एक लगातार प्रयास कर रहे हैं और उसके परिणाम आपके सामने हैं अब इसार शर्मा को दीजे अजाज़त, नश्कार अब इसार शर्म आपके सामने हैं